तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी ए सिक्स सेमेस्टर के हिंदी के most important question and answer के बारे में। जिन जिन भी स्टूडेंट की परीक्षा आने वाले दिनों में लगी है उनके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल है। ठीक है, तो वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी, क्योंकि इस वीडियो में क्वेश्चन भी हैं एंड उसके आंसर भी हैं, विथ पीडीएफ है, तैयार है। बस जान लीजिए कि कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, बस आप वही तैयार करिए, वो मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। और जो आपका बीए वो तृतीय वर्ष है यानी कि लास्ट ईयर है, ठीक है, थर्ड ईयर है, और सेमेस्टर आपका छठवां यानी कि लास्ट सेमेस्टर है, ठीक है, सिक्स सेमेस्टर। और ये जो प्रश्न पत्र है, मतलब कि सब्जेक्ट आपका हिंदी है, और जो ये प्रश्न पत्र है वो फर्स्ट पे फर्स्ट प्रश्न पत्र है। आप सभी को मालूम ही होगा कि सिक्स सेमेस्टर में भी आपको पर सब्जेक्ट के दो पेपर देने होंगे, तो हिंदी के दो पेपर होंगे। और ये जो हिंदी का पहला पेपर होगा उससे जुड़े क्वेश्चन इस वीडियो में आपको बताऊंगा, जिसका नाम है, प्रश्न पत्र का नाम है भाषा विज्ञान, हिंदी भाषा तथा देवनागरी लिपि। ठीक है, इसी से जुड़े क्वेश्चन होंगे। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन आंसर पे। तो आज किस वीडियो का पहला प्रश्न है, मतलब कि BA six semester Hindi के फर्स्ट पेपर का, कि भाषा क्या है। ठीक है, क्या है भाषा, क्या है, इसको परिभाषित करते हुए इसकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार आ चुका है। तो इसका सिंपल सा उत्तर लिखेंगे कि भाषा मुख से उच्चारित होने वाले शब्द और वाक्यों आदि का वह समूह होता है जिनके द्वारा मन की बात बताई जाती है। किसी भाषा की सभी ध्वनियों, ठीक है, किसी भाषा की सभी ध्वनियों के प्रतिनिधि एक स्वर या फिर प्रतिनिधि स्वर एक व्यवस्था से मिलकर एक संपूर्ण भाषा की अवधारणा बनाते हैं। व्यक्त नाद की वह समष्टि जिसकी सहायता से किसी एक समाज या देश के लोग अपने मनोगत भाव तथा विचार एक दूसरे से प्रकट करते हों, मुख से उच्चारित होने वाले शब्द और वाक्यों आदि का वह समूह जिनके द्वारा मन की बात बताई जाती है, जैसे बोली, जबान, वाणी विशेष। ठीक है, तो इसको हम क्या कहेंगे, भाषा कहेंगे। तो भाषा जो है ये मुख से यानी कि मुंह से बोली जाने वाली या फिर उच्चारित होने वाली शब्द होते हैं, वाक्य होते हैं, ठीक है, या फिर वाक्य और शब्दों के समूह होते हैं जिनके द्वारा आप अपनी मन की बात या किसी भी मन की बात को आप सुनते हैं। ठीक है, ठीक है, तो भाषा जो है वो किसी व्यक्ति के द्वारा कही जाती है, वो अपने मुख से कही जाती है, मन की बात कोई बता रहा है कोई, ठीक है, दूसरा व्यक्ति बता रहा, आप बता रहे हैं, तो ये सब क्या है, भाषा है। किसी भाषा की सभी ध्वनियों के प्रतिनिधि स्वर एक व्यवस्था से मिलकर एक संपूर्ण भाषा की अवधारणा बनाते हैं। मतलब कि सभी जो ध्वनियाँ होती हैं उन सभी की एक ग्रुप बनता है, एक अवधारणा बनता है। ठीक है, और व्यक्त नाद की वह समष्ट जिसकी सहायता से किसी एक समाज या देश के लोग अपने मनोगत भाव जो विचार होते हैं उनको प्रकट करते हैं, अपनी जो बातें हैं उनको रखते हैं, ठीक है। और ये सब क्या होती है, मुख से उच्चारित करने वाले शब्द, वाक्य आदि के समूह जिनके द्वारा मन की बात को जताई जाती है। जैसे एग्जाम्पल में बोली, जबान, वाणी, ये सब आ जाएंगे। ओके, सामान्यतः भाषा को वैचारिक आदान प्रदान का माध्यम कहा जा सकता है। भाषा जो है वह वैचारिक आदान प्रदान का माध्यम कहा जा सकता है, क्योंकि भाषा के माध्यम से अपनी कोई विचार प्रस्तुत करता है। हम कोई बात कर रहे हैं, अगला इंसान खड़ा वो भी बता बात अपनी कह रहा है, तो आदान प्रदान हो रहा है, वो उससे बातें कर रहे हैं, वो अपनी बात बता रहे हैं, अपनी बात बता रहे हैं, तो एक माध्यम हो जाता है, ठीक है। भाषा अभ्यंतर अभिव्यक्ति का सर्वाधिक विश्वसनीय माध्यम है। यही नहीं, वह हमारे अभ्यंतर के निर्माण, विकास, हमारी आकस्मिकता, सामाजिक सांस्कृतिक पहचान का भी साधन है। भाषा के बिना मनुष्य सर्वथा अपूर्ण है और अपने इतिहास तथा परंपरा से विच्छिन्न है। मतलब कि अगर भाषा नहीं है तो इंसान पूर्ण नहीं, वो अपूर्ण है, यानी कि वो एक तरीके से मनुष्य जो है वो प्रॉपरली कंप्लीट नहीं है, ठीक है, बिना भाषा के अनकम्प्लीट है। तो भाषा होना ज़रूरी है, तभी वो कंप्लीट हो पाएगा। और उसके बाद लिखेंगे कि इस समय सारे संसार में प्रायः हज़ारों प्रकार की भाषाएं बोली जाती हैं। तो बहुत सारे अलग अलग लैंग्वेज हैं, बहुत सारी अलग अलग बातें हैं, लोग अलग अलग अपनी भाषाओं में अपने अंदाज में बोलते हैं। और साधारणतः अपनी भाषियों को छोड़ो, ठीक है, सॉरी, अपनी भाषियों को छोड़ और लोगों की समझ में नहीं आती है। अपने समाज या देश की भाषा तो लोग बचपन से ही अभ्यस्त, ठीक, अभ्यस्त होने के कारण अच्छी तरह जानते हैं। मतलब बचपन से अगर हम कोई बात बोल रहे हैं, कोई सुन रहे हैं, कोई समझ रहे हैं, तो वो हमारे जो है वो हमेशा हमको उसी तरह की बात याद रहेंगे, उसी तरह की हम बातें करेंगे। और तो ये क्या होता है कि पैटर्न बन जाता होता बन जाता है। जब आप शुरू से किसी भी बोली, किसी भी माहौल में रहते हैं, ठीक है, तो आप उसी के बारे में आपको ज़्यादा परफेक्ट नॉलेज रहती है, वही भाषा आप हमेशा बोलते रहते हैं, ठीक है। तो दूसरे देशों या समाजों की भाषा बिना अच्छी तरह सीखे नहीं जा, मतलब कि कोई दूसरे देश की भाषा है, किसी दूसरे समाज की जो भाषा है, उसको अच्छी तरह सीख नहीं सकते इतनी आसानी तरीके से या फिर आसान मतलब कम समय में। भाषा विज्ञान के ज्ञाताओं ने भाषाओं के कार्य सेमेटिक, हेमेटिक आदि कई वर्ग स्थापित करके उनमें से प्रत्येक की अलग अलग शाखाएं स्थापित की हैं और उन शाखाओं के भी अनेक वर्ग उपवर्ग बनाकर उनमें बड़ी बड़ी भाषाओं और उनके प्रांतीय भेदों, उपभाषाओं तथा या फिर अथवा बोलियों को रखा है, ठीक है। जैसे हिंदी भाषा भाषा विज्ञान की दृष्टि से भाषाओं की आर्य वर्ग की भारतीय आर्य शाखा की एक भाषा है और ब्रज भा जो ब्रज भाषा है, अवधी है और बुंदेलखंडी है आदि इसकी उपभाषाएं या बोलियां हैं। आसपास बोली जाने वाली अनेक उपभाषाओं या बोलियों में बहुत कुछ साम्य होता है और उसी साम्य के आधार पर उनके वर्ग या कुल स्थापित किए जाते हैं। यही बात बड़ी बड़ी भाषाओं में भी है जिनका पारस्परिक साम्य उतना अधिक तो नहीं, पर फिर भी बहुत कुछ होता है। और संसार की सभी बातों की भांति भाषा का भी मनुष्य की आदिम अवस्था के आवश्यक नात से अब तक बराबर विकास होता है और इसी विकास के कारण भाषाओं में सदा परिवर्तन होता रहता है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसका बेसिक परिचय, बाकी आप अपने अनुसार भी तैयार कर सकते हैं। कुल मिला के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम के अंदर से, ठीक है। अब यहाँ पर एक और क्वेश्चन बन सकता है कि भाषा के विशेषताएं बताइए। तो भाषा की विशेषताओं के बारे में आपको पढ़ लेना है। और कुछ भाषा की विशेषताएं हैं, जैसे नंबर एक पे है भाषा एक सार्वजनिक संपत्ति है। भाषा पैतृक संबंध संपत्ति मतलब कि आपके पूर्वज से मिली है। भाषा परिवर्तनशील होती है, समय समय पर बदला करती है, ठीक है, और आप भी बदल सकते हैं। भाषा की भौगोलिक सीमा होती है, ठीक है। उसके बाद प्रत्येक भाषा की अलग अलग संरचना यानी कि स्ट्रक्चर होता है। तो यानी कि भाषा के बहुत सारे अलग अलग विशेषताएं हैं जिनके बारे में आपको थोड़ा परिचय मिला, ठीक है। इनके बारे में आप थोड़ा डिटेल में अंदर पढ़ लेंगे, ठीक है, तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने की उम्मीद है एग्जाम में, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि भाषा विज्ञान को परिभाषित करते हुए उसकी अंगों एवं शाखाओं का उल्लेख कीजिए। ये क्वेश्चन जो है वो प्रश्न पत्र यानी कि क्वेश्चन पेपर से ही संबंधित है, तो सिंपल सी बात है, क्वेश्चन आएगा ही आएगा। उत्तर लिखना कि भाषा विज्ञान भाषा के अध्ययन की वह शाखा है, यानी कि भाषा विज्ञान जो है ये भाषा के अध्ययन मतलब जानने की वह शाखा है जिसमें या फिर जिनमें भाषा की उत्पत्ति मतलब भाषा की कैसे उत्पत्ति हुई, इसका जो स्वरूप है, इसका जो विकास है आदि का वैज्ञानिक एवं विश्लेषणात्मक अध्ययन किया जाता है, ठीक है। कैसे उत्पत्ति हुई, इसका जो रूप है वो कैसा है, ठीक है, उसका विकास यानी कि लोग इसके बारे में जान सके हैं कैसे, ठीक है, लोगों तक पहुंचा है, इसके बारे में जानकारी वो कैसे चीज़ें हुई है, ठीक है, आदि का वैज्ञानिक एवं विश्लेषणात्मक अध्ययन, इन सभी चीज़ों की जानकारी ली जाती है। भाषा विज्ञान भाषा के स्वरूप, अर्थ और संदर्भ का विश्लेषण करता है। भाषा के दस्तावेजीकरण और विवेचन का सबसे प्राचीन कार्य छठवीं शताब्दी के महान भारतीय वैयाकरण पाणिनि ने अपने प्रसिद्ध ग्रंथ अष्टाध्यायी में किया गया है। भाषा विज्ञान के अध्येता भाषा विज्ञानी कहलाते हैं। भाषा विज्ञान के अध्येता भाषा विज्ञानी कहलाते हैं, इस बात का ध्यान रखेंगे। भाषा विज्ञान व्याकरण से भिन्न है। व्याकरण में किसी भी भाषा का कार्यात्मक अध्ययन किया जाता है, जबकि भाषा विज्ञानी इसके आगे जाकर भाषा का अत्यंत व्यापक अध्ययन करता है, मतलब जानकारी लेता है। अध्ययन के अनेक विषयों में से आजकल भाषा विज्ञान को विशेष महत्व मतलब कि भाषा विज्ञान को विशेष महत्व दिया जा रहा है। भाषा विज्ञान भाषा को भाषा के जानकार उस वैज्ञानिक अपराधी, ठीक है, ठीक है।
उसका अध्ययन करता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अपने वर्तमान स्वरूप में भाषा विज्ञान पश्चिमी विद्वानों के मस्तिष्क की देन कहा जाता है। मतलब कि वर्तमान स्वरूप में भाषा विज्ञान पश्चिमी जो विद्वान रहे हैं उनके मस्तिष्क के देन कहा जाता है। अति, अति प्राचीन काल से ही भाषा संबंधी अध्ययन की प्रवृत्ति साहित्य में पाई जाती है। शिक्षा नामक वेदांग में भाषा संबंधी सूक्ष्म चर्चा उपलब्ध होती है। ध्वनियों के उच्चारण, अवयव, स्थान, प्रत्ययन आदि का इन ग्रंथों में विस्तृत वर्णन उपलब्ध है, ठीक है। तो इस बार इसका परिचय लिखेंगे इस प्रकार, और बाकी डिटेल में आप तैयार कर सकते हैं। जिस हिसाब से आपको उत्तर लिखना होगा उसी हिसाब से उत्तर तैयार करेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि हिंदी भाषा की उत्पत्ति का विस्तृत वर्णन कीजिए, मतलब हिंदी भाषा की उत्पत्ति कैसे हुई उसके बारे में परिचय दीजिए। तो उत्तर लिखना, हिंदी शब्द का संबंध संस्कृत शब्द सिंधु से माना जाता है। सिंधु सिंधु नदी को कहते हैं और इसी या फिर उसी आधार पर उसके आसपास की भूमि को सिंधु कहने लगे। यह सिंधु शब्द ईरानी में जाकर हिंदू, हिंदी और फिर हिंद हो गया। बाद में ईरानी धीरे धीरे भारत के आर्थिक भागों से परिचित होते हैं, हो गए और इस शब्द इस शब्द के अर्थ में विस्तार होता गया तथा हिंद हिंद शब्द पूरे भारत का या, याचक हो गया। इसी में ईरानी का एक प्रत्यय लगने से हिंद प्लस एक हिंदीक बन जा, ठीक है, बना, जिसका अर्थ है हिंद का यूनानी शब्द इंडिका या लैटिन इंडिया या अंग्रेजी शब्द इंडिया आदि इस हिंदी के दूसरे, ठीक है, दूसरे रूप हैं। हिंदी भाषा के लिए इस शब्द का प्राचीनतम प्रयोग सफरुद्दीन ये, ठीक है, ये यज़दी के जफरनामा 1424 में मिलता है। प्रमुख उर्दू लेखकों ने उन्नीसवीं सदी की रचना, सॉरी उन्नीसवीं सदी की सूचना तक अपनी भाषा को हिंदी या हिंदवी के रूप में संदर्भित करते रहे हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि हिंदी की विभाषा या फिर हिंदी की विभाषाएँ हिंदी, हिंदवी, दक्षिणी हिंदी, रेख्ता, उर्दू तथा हिंदुस्तानी का वर्णन किया या फिर कीजिए। हिंदी शब्द का जो संबंध है संस्कृत शब्द के सिंधु से माना जाता है। सिंधु सिंधु नदी को कहते हैं और उसी आधार पर उसके आसपास की भूमि को सिंधु कहने लगे। इस सिंधु शब्द ईरानी में जाकर हिंदू, हिंदी और फिर हिंद हो गया। बाद में ईरानी धीरे धीरे भारत के अधिक भागों से परिचित होते गए और इस शब्द, ठीक है, इस शब्द के अर्थ में विस्तार होता गया तथा हिंद शब्द पूरे भारत का वाचक हो गया। तो इस प्रकार परिचय लिखेंगे इसके बारे में और ध्यान रखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन इसके कुछ प्रमुख भाषाएं जैसे कि आप लिखेंगे हिंदवी, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। और बाकी यहाँ पर दक्षिणी हिंदी, रेख, ठीक है, रेख्ता, उर्दू, ये सब ध्यान रखना है। अगला प्रश्न आप लोगों के समस्त है, हिंदी की उपभाषाएं तथा उनकी बोलियों का वर्णन, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। उत्तर लिखेंगे कि हिंदी क्षेत्र अति ठीक है विस्तीर्ण है, ढाई लाख वर्ग मील से अधिक क्षेत्र में फैली जनसंख्या द्वारा किन्हीं, ठीक है, जनसंख्या द्वारा हिंदी का प्रयोग होता है। इतने बड़े भूभाग में हिंदी का प्रयोग स्वाभाविक रूप से अनेक बोलियों के माध्यम से होता है। बोली परक, ठीक है, अनेक रूपता में कुछ ऐतिहासिक कारण है जो कुछ क्षेत्रीय, ठीक है, सॉरी, कुछ क्षेत्रीय हिंदी के चाहुमुखी व्यक्त का सीम, ठीक है, सीमांकन डॉक्टर ग्रियर्सन आदि भाषाविदों ने किया है या फिर की, किया गया है, किंतु अब वह अतिक्रमित हो चुका है। इसे पश्चिम में अम्बाला से लेकर पूर्व में वाराणसी तक और उत्तर में नैनीताल की तलहटी से लेकर दक्षिण में बालाघाट तक परिधि में, ठीक है, आबद्ध नहीं किया जा सकता है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसके बारे में। और आगे इसमें लिखेंगे बहुत सारी इसकी उपभाषाएं हैं, जो कि उपभाषाएं जैसे आ जाए तो आपको लिखेंगे पूर्वी हिंदी, ठीक है, उपभाषा हो गई। उसके बाद अवधी, अवधी उपभाषा हो गई, बघेल उपभाषा हो गई, छत्तीसगढ़ ये छत्तीसगढ़ी उपभाषा हो गई, पश्चिमी हिंदी, ठीक है, ये सब क्या है, ये सब है हिंदी, ठीक है, जो है की उपभाषा है, ठीक है, ध्यान रखना है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसके बारे में। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन थे, ज़्यादा नहीं इस वीडियो में मैंने रखे हैं, कुछ ही क्वेश्चन रखे हैं जो कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चन मैंने आपको बताए, उसका आंसर भी बताया है। आप तैयार कर लेंगे, थोड़ी बहुत हेल्प मिलेगी। बाकी आप अपने क्वेश्चन में आएंगे इंटरनेट गूगल से पढ़, पढ़ सकते हैं, बाकी कुछ भी नहीं है तो आप हमारे क्लास ज्वाइन करते रहिए, हम आपकी तैयारी करा देंगे। और बाकी ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे समय रहते और आप लोग अपडेटेड रहें। और ध्यान रखेंगे एक और बात आप लोगों को मैं बता दूं कि ये जो पीडीएफ है पूरी की पूरी आपको Telegram व्हाट्सएप पे मिल जाएगी और Telegram व्हाट्सएप का जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो डाउनलोड मतलब कि ज्वाइन हो जाइएगा और आप मैसेज कर दीजिएगा कि हमें सर इस सब्जेक्ट का पीडीएफ चाहिए तो हम आपको सेंड कर देंगे, ठीक है। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।